देखिए, जहाँ तक ड्रिलिंग का सवाल है, वो 12 मीटर में से ऑलमोस्ट 10 मीटर से ज़्यादा हो चुका है और हमें उम्मीद है कि कुछ अगले कुछ घंटे के अंदर जो है ये पूरा हो जाएगा।
उसके बाद में कैमरा डाला जाएगा।
उसके बाद में कैमरा डाला जाएगा, उसके बाद में उसका एनालिसिस किया जाएगा। लेकिन आपने जो पहला सवाल पूछा, जो रविवार के बाद में सभी लोग, वो चाहे एनडीआरएफ हैं, आईटीबीपी हैं, एसडीआरएफ है, स्टेट पुलिस है, एडमिनिस्ट्रेशन है, आर्मी है, हमारे लोग हैं, वो दिन रात सभी लोग इस बचाव कार्य में लगे हुए हैं। सबसे बड़ी प्रायोरिटी हमारी रेस्क्यू ऑपरेशन है। वो जितना जल्दी हो सके हम जहाँ तक पहुँच पाएँ उसकी कोशिश जारी है और उसी को, उसी के ऊपर हमारा फोकस है अभी। देखिए, जितनी भी कंपनियां जहाँ काम कर रही थी, लेकिन इसमें मेनली तीन कंपनियां थी जो आउटसोर्स में जो, जो, जो मेजर कॉन्ट्रैक्टर थे। एक है ऋत्विक, एक है ओम मेटल्स और एक है एचसीसी। वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट एक स्टैट्यूटरी है जो कि सबके लिए लागू होगा। उसमें तकरीबन पाँच लाख से लेकर के बारह लाख तक का प्रावधान है, वो उस नियम के हिसाब से होगा। उसके अलावा जैसे आप लोगों को पता होगा, माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने जो है उसमें से दो, आ, दो लाख रुपए घोषित किया है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने चार लाख घोषित किया है। इसके अलावा जिस दिन माननीय मंत्री जी यहाँ, ऊर्जा मंत्री जी यहाँ आए थे, उस दिन एनटीपीसी ने अपना बीस लाख रुपए का अपना मुआवजा घोषित किया था। और ये हम स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर बिल्कुल उनके साथ कोऑर्डिनेशन में काम कर रहे हैं। और वही नहीं, जितनी भी जो भी हो सकता है, जितनी सहायता पहुंचा सकते हैं हम, उसकी पूरे हमारे पूरे के पूरे जितने अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, सभी कार्यरत हैं। और उन्होंने नो, नो, न केवल जो यहाँ पर थे, जो हमारे हेड ऑफिस से बाकी जगह से यहाँ पर बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं और लगातार कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से कितने देखिए वही जारी है।
सर गाज तक कब तक पहुंचा?
और अगर यही होता तो अब मतलब जैन कोई अंदाज़ा लगाना, क्योंकि ये एक ऐसी आपदा आई है जो कि शायद पहले कभी किसी ने देखा नहीं। ये वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट के जो, जो स्टैट्यूटरी है उसके अलावा और जो माननीय मुख्यमंत्री जी के, माननीय प्रधानमंत्री जी के जो कोष से है वो उसके अलावा है।
उसके अलावा एनटीपीसी सबके लिए बीस लाख रुपए पर पर्सन।
जो भी है, जो भी, जो भी है, वो जो, वो जो भी है, जो, लेकिन ये हमें ये तय करना है कि कितना जल्दी से जल्दी हम कितने लोगों को रेस्क्यू कर पाएँ। Let us hope and pray कि कुछ लोगों को हम एक्सेस करके उनको निकाल पाएँ।
सर, एक सवाल मेरा ये है,
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। जो एनटीपीसी वाले बता रहे हैं, एनटीपीसी का मतलब एनटीपीसी की एजेंसी के हैं।
अच्छा।
एनटीपीसी के एम्प्लॉय उस दिन केवल बाहर ही थे जो उन्होंने देखा, लेकिन वो अंदर नहीं थे। ये केवल एजेंसी के ही हैं, उसी को एनटीपीसी का बोला जा रहा है। और एनटीपीसी में जो काम करता है उसको हम उतना ही बता रहे हैं जो आपका जब अभी जो बीस लाख वाला हुआ, जो भी था वो किसी एजेंसी के थ्रू हो।
अच्छा सर, एक
देखिए वो बिल्कुल रविवार के से लेकर के अभी तक जो कुछ किया जा सकता है वो सभी कुछ किया किया रहा है। उसमें मेन ये है कि जो रेस्क्यू ऑपरेशन में लगे हैं उनकी सेफ्टी का भी ध्यान रखना है। अभी ये बताएँ कि जिस दिन मैं पहली बार यहाँ पर आया था उस टाइम पर यहाँ तक ही नहीं पहुँचा जा रहा था, बड़ा मुश्किल था। तो ये वाला जितना काम किया गया है, जितना वॉल्यूम है वर्क का, वो बहुत ज़्यादा है। और जो दिन रात लग करके जितनी भी सभी एजेंसियाँ, जैसे बताया स्टेट की, सेंटर की, जितनी भी एजेंसी हैं वो बहुत लग करके समन्वय से काम कर रही है। और मेरा आपसे अनुग्रह रहेगा कि आप उनको सहायता करें, उनका थोड़ा सा जितना भी है मोरल बूस्टिंग के लिए हमें सबको उनका हेल्प करना चाहिए। के अंदर ड्रिलिंग हो रही है, आप शायद थोड़ा सा लेट आए थे, अभी हमने बताया कि जब मैं अंदर से अभी आया हूँ तो 12 मीटर में से 10 मीटर से ज़्यादा हो चुका है। कुछ ही चंद घंटों में ये पूरा हो जाने की पूरी उम्मीद।
उम्मीद है कि लेबर वहाँ पे है।
ये, ये देखिए, वो उसी के बाद बताया। अभी आपको मैं ये भी बता दूं कि ये जो बराज है, आपने देखा कि ऋषि गंगा वाला, उसका तो शायद अभी पता भी नहीं चल रहा है कि वो कहाँ था, वो पूरा का पूरा बह गया। इस बराज ने काफ़ी अपने आप इसको पूरे इम्पैक्ट को रोका और आगे जाने से बचाव किया। यहाँ पर जो ऑलमोस्ट 20 से 25 मीटर तक का जो सिल्ट जमा हो गया है, जो आपका डिसिल्टिंग चैम्बर था, एसएफटी था, जो के नीचे हैं, वो पूरे के पूरे वहाँ तक पानी आ गया, भर गया। और वो भी एक कारण है कि वो वापस जो है ना उधर से आ रहा है। अगर ये बैक फ्लो नहीं होता, उतना ज़्यादा नहीं होता, तो हो सकता था वो पिछली की तरफ से निकल जाते। लेकिन अब वो होनी को कौन जाने, ये ऐसा आया कि जो इतना ऊंचा 20 से 25 मीटर तक का जो पानी आया है वो चारों तरफ से गस कर गया।
सर एक सवाल है, क्योंकि ऐसे हादसे दोबारा ना हो, कुछ बड़े प्रिकॉशन।
देखिए, देख, देखिए ये इसके बारे में न केवल चर्चा होगी, लेकिन इसके बारे में पूरा पूरी तरह से इसको स्टडी किया जाएगा। और ये अकेला जो है ना केवल हमारी कंपनी का नहीं है, ये पूरे देश का जो है ना सवाल है। और इसमें जितने भी जो एक्सपर्ट हैं वो सारे, इनफैक्ट अभी भी यहाँ पर भी जो है ना पिछले कुछ दिनों से कुछ जो एक्सपर्ट हैं वो हमने यहाँ पर लगा रखे हैं और ये पूरा का पूरा इसके ऊपर अध्ययन होगा। लेकिन जो मुझे अभी तक बताया गया है कि जितने भी हाइड्रो के एक्सपर्ट्स हैं वो शायद ये एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कुछ अलग था, वो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है वर्ल्ड वाइड। हो सकता है कि एक आध जगह पर कुछ अलग करते हों, लेकिन उसके बारे में भी क्योंकि इस हादसे के बाद में कुछ अध्ययन करके अगर कुछ नई चीज़ आई तो वो करनी।
सर आपको नहीं लग होना चाहिए था।
अच्छा, बहुत अच्छा पॉइंट आपने किया कि जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि कितना जल्दी अर्ली वार्निंग मिल सके, और अगर अर्ली वार्निंग मिल जाती है तो कम से कम इवैक्यूएशन में, रेस्क्यू में बहुत सहायता है। इनफैक्ट यहाँ पर यहाँ पर जब वो कुछ लोग जब मौजूद थे, उन्होंने बताया कि उनको शायद ही कुछ मिनट मिले होंगे, और आप लोगों ने शायद ये भी बताया होगा कि जो बराज के ऊपर थे वो भी अपने आप को नहीं बचा पाए, जो देख रहे थे उनको वो भी नहीं बचा पाए। तो ये एक जो है एक ऐसा हादसा था कि जो बिल्कुल इंस्टेंटली सुनामी की तरह आया पानी का, और जो है वो पता चला कि ये तबाह किया। अर्ली वार्निंग सिस्टम का मतलब ये जो कह रहे हैं वो ये होना चाहिए कि बिल्कुल दूर से, जहाँ से भी ग्लेशियर है, एवलांचे है, वहाँ से। यहाँ तो केवल जो ऋषिगंगा वाला है उससे, और यहाँ आने में तो पाँच मिनट भी नहीं लगे हैं शायद। दूसरी तरफ अगर जाके देखेंगे उस तरफ भी जो है ना वो पता चला कि हम वो कोशिश कर रहे हैं कि इसकी एक्सेस की जाए। आप लोगों ने भी देखा होगा कि ये पूरा का पूरा दलदल था, कोशिश किया गया। कल एनडीआरएफ की टीम के साथ में लोगों ने जाके देखा। जब जब तक अगर आपको बताया कि जो राहत कार्य में लगे हैं उनकी भी सुरक्षा देखनी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।